सो गाइस, आज की वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं इस प्रॉब्लम के बारे में। जब भी आप अपना youtube ओपन कर रहे हैं तो बार-बार आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, switch to youtube.com बार-बार आपको देखने को मिल रहा है आपके youtube के अंदर। अगर आपको ये देखने को मिल रहा है, इसका परमानेंट सॉल्यूशन आपको बताऊंगा, लाइव आपको दिखाऊंगा आपको कैसे इसको सही करना होगा। आप एक बार इसको सही कर लेते हैं, फिर से आपको ये देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं वो मैं आपको परमानेंट बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। यहाँ पर आपको परमानेंट सॉल्यूशन मैं देने वाला हूँ। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना है इसको सॉल्व करने के लिए। सबसे पहले तो आपको अपने प्ले स्टोर पर आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा youtube। youtube सर्च कर लेते हैं। अब youtube सर्च करने के बाद अगर आपको यहाँ पर अपडेट आया है तो अपडेट कर लें, अदरवाइज उसके अलावा आप क्या करेंगे, प्ले स्टोर में आने के बाद आपको सर्च करना होगा P O P pop tube, आपको ये सर्च कर लेना है। अब यहाँ पर ये एप्लीकेशन होगी, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसको इंस्टॉल कर लेना है आपने। मैंने इंस्टॉल करके रखी हुई है। अब मैं डायरेक्टली इसको ओपन करता हूँ। अब ये क्या करेगी, आपको यहाँ पर सेम चीज़ प्रोवाइड करवाएगी जो youtube में आपको देखने को मिलता है। मतलब सारी आप ये youtube का अल्टरनेट मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें आपको एड्स वगैरह भी देखने को नहीं मिलेंगी। आप जो कुछ भी चलाने का ट्राई करेंगे कुछ भी एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगी। मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ मेरा चैनल ही, तो यहाँ पर ये देख सकते हैं मेरा चैनल आ चुका है कुछ इस तरह से। आप यहाँ पर जाकर वीडियो को प्ले कर सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ चलाकर। और यहाँ पर एड्स वगैरह भी नहीं आती हैं, तो आप जो है यहाँ पर इसको यूज़ कर लीजिएगा।
सो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोबाइल हैंग की प्रॉब्लम।
देख सकते हैं कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियोस, कोई भी वीडियो को प्ले करेंगे तो आपको ऐड वगैरह भी देखने को नहीं मिलेगी। और एक और अल्टरनेट मैं आपको बता देता हूँ, जब तक आपकी ये प्रॉब्लम परमानेंट सॉल्व नहीं होती है तब तक आप जो है इसको यूज़ कर लीजिएगा। तो यहाँ पर सेकंड आपको क्या सर्च करना है, ट्यूबलाइट, ये एप्लीकेशन है एक, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर भी आपको एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगी। ये भी आपका youtube का ही काम करता है गाइस, ठीक है। आप इन दोनों एप्लीकेशन का यूज़ करिए और अपना इंजॉय करिए जब तक आपकी प्रॉब्लम जो है परमानेंट सॉल्व नहीं होती youtube की तरफ से। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.